आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का सबसे लोकप्रिय चैनल RNN NEWS, खबर आप तक।
नमस्कार, मैं हूं प्रीति मधुकर और आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का सबसे लोकप्रिय चैनल RNN NEWS. आइए खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर।
जिला बलौदा बाजार में कसडोल विधानसभा एक ऐसी विधानसभा थी जिसका सामना विधानसभा के अध्यक्ष व छत्तीसगढ़ के सबसे शक्तिशाली मंत्री से थी। साथ में छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ी विधानसभा भी थी और शकुंतला जो कि एक गरीब परिवार से थी, लेकिन इस चुनाव में स्थानीय का मुद्दा उठाया। बीजेपी कार्यकर्ताओं की बेरुखी और उनकी मनमानी का लाभ कांग्रेस पार्टी के शकुंतला साहू को मिला और भारी अंतर से गौरीशंकर अग्रवाल को पराजित भी किया, जिसके कारण इस ऐतिहासिक जीत मानकर घर व गांव के साथ साथ क्षेत्र में जश्न का माहौल बना। इस ऐतिहासिक जीत पर परिवार के सदस्यों ने मिलकर गांव में मिठाई बांटी, जीत की बधाई भी दी। वहीं शकुंतला साहू के क्षेत्र के लोगों ने जिस प्रकार पिछले बार कसडोल विधानसभा से जीत कर गए विधायक को विधानसभा अध्यक्ष बनाया गया था, तो उसी तरह विधानसभा अध्यक्ष को हराने वाले को तोहफा के तौर पर शकुंतला को कैबिनेट में मंत्री के पद से नवाजा जाने की मांग क्षेत्र में जोर पकड़ती जा रही है, जिससे क्षेत्र का विकास हो।
सबसे पहले तो उन्हें बहुत बहुत बधाई देते हैं कि वो उन्होंने जनता का बहुत प्यार जीता और भारी मतों से जीती है और जनता की अपेक्षाएं भी बहुत है उनसे और स्थानीय होने की वजह से लोगों में एक ये है कि वो बहुत आसानी से अपने विधायक से मिल सकते हैं और निश्चित ही शकुंतला साहू जनता की अपेक्षाओं पर खरा उतरेगी और आने वाले में जनता की जो जो महत्वपूर्ण मांगे हैं उन्हें पूरा कराने का प्रयास करेगी, क्योंकि सरकार उन्हीं की है। और हम सरकार से उम्मीद करते हैं, हमारे मुख्यमंत्री जी आदरणीय भूपेश बघेल जी से उम्मीद करते हैं कि उन्होंने इतने बड़े दिग्गज को हराया तो निश्चित ही उन्हें शासन में ऐसा स्थान मिले ताकि वो अपने क्षेत्र का विकास
साथ पूरे कसडोल विधानसभा क्षेत्र के सभी मतदाताओं को हार्दिक बधाई एवं आभार करना चाहता हूं, जिन्होंने बहन जी को इतने बहुत ज़्यादा वोटों के अंतर से कद्दावर नेता जो धन बल में बहुत ज़्यादा आगे है उसको हराकर इस कसडोल विधानसभा क्षेत्र के नाम रोशन किए और एक परिवार, गरीब परिवार के नाम को रोशन किए, इसलिए धन्यवाद।
पहली मैं अपन बुआ ला जीत के बधाई देना चाहता हूँ। ओहा अतका बड़े नेता गौरीशंकर ला हरई से। पहली तो हमार क्षेत्र में परदेसिया मन आके राज करत रहिसे। आज हमार स्थानीय स्थानीय लड़की ला टिकट मिले है। मैं हाँ भूपेश आदरणीय भूपेश बघेल जी से विनती करत हूँ कि ओला बड़े से मंत्री पद दे के।
पिछले बार की विकास की तुलना में इस बार ज़्यादा विकास हो सके, तभी इस क्षेत्र का उनकी असली जीत का इनाम मिलेगा। RNN NEWS के लिए बलौदा बाजार से चीफ एडिटर राजू निराला की रिपोर्ट।